Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। सोया चंक्स की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन इस मेथड से आप इस सब्ज़ी को बनाकर देखिए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आलू और सोया चंक्स की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम सोया चंक्स को बॉईल करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर तीन कप पानी अच्छे से बॉईल कर लिया है। और पानी के अच्छे से बॉईल होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप सोया चंक्स। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लेंगे। तो सोया चंक्स को हमने मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और छन्नी की मदद से इसका ज़्यादा का पानी निकाल लेंगे। अब हमने एक पैन में पाँच से छः टेबलस्पून तेल गरम कर लिया है और इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरे के चटकने के बाद हम इसमें आलू ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर आधा किलो आलू लिए हैं और आलू को छील कर हमने बड़ी साइज़ के टुकड़ों में काट लिया है। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए आप उबले हुए आलू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर कच्चे आलू का इस्तेमाल किया है। और हमने आलू को तेल में मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो हमने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। इसी के साथ हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। अच्छे से मिला लेंगे और टमाटर के सॉफ्ट होने तक इसे हम तेल में फ्राई करेंगे। तो दो से तीन मिनट तक फ्राई करने के बाद आप देखेंगे कि टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। और इस स्टेज पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे। तो सूखे मसालों में हमने यहाँ पर लिया है हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर और डेढ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। इसी के साथ हम इसमें एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। अच्छे से मिला लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि मसालों का कच्चापन दूर ना हो जाए। मसालों का कच्चापन दूर होने तक हमने इसे लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक भून लिया है और अब हम इसे कवर करके पकाएंगे। तो हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए पका लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आलू के साथ मसालों की अच्छे से भुनाई हो गई है और इसमें से तेल रिलीज़ होने लगा है। तो हमें इसमें मसाले ऐड करने के बाद इसे कवर करके लो फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक आलू 80% तक कुक ना हो जाए।
और इस स्टेज पर हम इसमें सोया चंक्स ऐड कर देंगे। तो इसका ज़्यादा का पानी हमने छन्नी की मदद से निकाल लिया है, लेकिन सोया चंक्स के अंदर का पानी हमने नहीं निकाला। अब देख सकते हैं कि ये कितने जूसी है। अगर आप चाहें तो हाथों से निचोड़ कर इसका अंदर का पानी भी निकाल सकते हैं और अच्छे से मिला लेंगे इसे। इसी के साथ हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो सब्जी में आप कितनी ग्रेवी रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर सिर्फ डेढ़ कप पानी ऐड किया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक आलू पूरी तरह कुक ना हो जाए। तो आलू के गलने तक हमने इसे आठ से दस मिनट के लिए और पका लिया और इसी के साथ हमारी आलू और सोया चंक्स की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं कि हमने इसमें कुछ इस तरह की ग्रेवी रखी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें थोड़ी सी भुनी हुई कसूरी मेथी ऐड करेंगे। तो एक टीस्पून जितनी भुनी हुई कसूरी मेथी को हम हाथों की मदद से क्रश करके ऐड करेंगे। इसी के साथ ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला। इस मज़ेदार सी सब्ज़ी को आप गर्मा गर्म रोटी, पूरी या फिर चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आसान सी रेसिपी के साथ कितनी बढ़िया आलू और सोया चंक्स की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। सब्ज़ी को सर्व करने के बाद हम इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।